नमश्कार आप लाइफ सिटीज देख रहे हैं मैं हूँ गरिमा भारती बिहार में कहीं एक बार फिर से लॉक्डाउन न लग जाए ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि लोग बाहर बेपरवा हो गए हैं ऐसा बिहार के मुख्या नितीश कुमार खुद कह रहे हैं क्योंकि पालन कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं उन्होंने अलग-अलग इलाकों में जाकर जाइजा लिया और अब बताया है कि सूबे के लोग पूरी तरह से बेपरवा हो गए हैं कई लोग ऐसे हैं जो मास्क पहनना आनिवारे नहीं समझते हैं सोशल डिस्टेंसिंग को नहीं मानत हैं आज पटना शहर में कुछ इलाकों का भ्रमन किया देखा कि कई लोग अभी भी मास्क नहीं पहन रहे हैं लोगों की इस चूक से कोरुना संक्रमन बढ़ सकता है बिहार वासियों से अपील है कि मास्क अवश्य लगाएं और दो गज की दूरी बनाए रखे आपको बता दे कि समय पर वख्यमंत्री नितीश कुमार खुद दलबल के साथ निकलते हैं सडक पर और अलग-अलग इलाकों का जायजा लेते हैं देखते हैं कि किस लाके का कैसा हाल है और उसके बाद जो ज़रूरी फैसला होता है वो भी लेते हैं आपको पता होगा कि लोग डाउन ल लोकडाउन को एक बार फिर से खोल दिया गया है लेकिन दो दिन के बाद नितीश कुमार सड़क पर निकले और उन्होंने अलग-अलग इलाकों का जाइजा लिया और ये पाया कि बिखार में लोग एक बार फिर से बेपरबा होते हुए नजर आ रहे हैं मास्क पहनना जरूर से जरूर माने एक बार फिर से देखे उन्होंने क्या लिखा है आज पटना शहर में कुछ इलाकों का भ्रमन किया देखा कि कई लोग अभी भी मास्क नहीं पहन रहे हैं लोगों के इस चूक से कोरोना संक्रमन बढ़ सकता है बिहार वासियों से अपील है कि मास्क अवश्य लगाएं और दो गज की दूरी बनाए रखे मास्क लगाने और दो गज की दूरी का पालन करने के लिए मुख्यमंत्री नितीश कुमार बिहार के लोगों से अपील कर रहे हैं और यह हम सब की जिम्मेदारी है कि कोरोना का मामला जब अभी बिहार में घट रहा है तो हम उस प्राशन का सहयोग करे, सरकार का सहयोग करे, खुद अपना सहयोग करे, मास्क पहन कर, सोशल डिस्टंसिंग को मेंटेन करके अगर यह सारी चीजें अभी नहीं मानी जाती है तो फिर से कोरोना का संक्रमन बहुत तेज गती से बढ़ेगा और लोगों को परिशानी जादा ह हो सकती है, एक तरफ जहां थर्ड वेव की बाते हो रही है, हमें और जादा संभल कर रहना होगा, चाहे आपने वैक्सीन ली हो या ना ली हो, आपको मास्क हर हाल में पहनना है, जब भी आप किसी दूसरे से मिलते हैं, या फिर बाहर निकलते हैं, भीडभार में जाते हैं, लेकिन ये भी कोशिश करें कि दो गज की दूरी आप बना कर रखें, यही कोरोना से बचने का सबसे बड़ा हत्यार है फिलाल, लाइफ सीरीज के साथ आप बढ़े रहें, हमारे चानल को सब्सक्राइब करें, ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं, तो पेज को कर सकते हैं, धन्यवाद.